Hello anime fans, welcome to manhwa Prime. यह है Doomsday hunter का एक और नया episode. Now let's begin. Episode starting देखते हैं शेन और फ्लावर गॉडेस के बीच में एक फाइट होती है, जिसमें ऑब्वियसली फ्लावर गॉडेस बड़ी आसानी से जीत जाती है। लेकिन इस हार से भी शेन को बहुत फायदा होता है। शेन को पता चलता है वो क्या गलतियां कर रहा है, और इन सब के साथ ही शेन को इस फाइट के अंदर हारते ही जब अपनी गलती को पता पड़ता है, तब सिस्टम से उसकी पिछली लाइफ की सारी टैक्टिक्स, सारी सौ टैक्टिक्स सिखा देता है, जो कि एक हज़ार से भी ज़्यादा है। और इनको सीखने के लिए शेन को एक भी सोल पॉइंट खर्च करना नहीं पड़ता। ये देखकर शेन बहुत खुश जाता है। शेन सोचता है ये तो काफ़ी अच्छा हुआ, ये सब कुछ फ्लावर गॉडेस की वजह से हुआ है, उन्होंने आज मेरी बहुत मदद की है। इसके बाद में हमें अगले दिन से दिखाते हैं। वो दिन आ चुका है जब शेन और सिया को उस एग्जाम के लिए जाना है। शेन को दिखाई देता है सामने की तरफ काफ़ी सारा सामान रखा हुआ है, जो कि वो अपने साथ में लेके जाएंगे। शेन कहता है इतने सारे सामान की जरूरत नहीं है, हम दोनों घूमने के लिए नहीं एक एग्जाम के लिए जा रहे हैं, इसलिए इतना सारा सामान ले जाने की जरूरत नहीं होगी। और वैसे भी हमें वहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएगी। फ्लावर गॉडेस कहती है हाँ तुम सही कह रहे हो, इतने सामान की जरूरत नहीं है, लेकिन ये बात हमारी रेपुटेशन की है। जब तुम्हारे पास में ये सारा सामान रहेगा तब तुम्हें वहाँ से कुछ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यही तुम्हारे लिए काफ़ी होगा। फिर फ्लावर गॉडेस शेन को एक बुक देती है और उसे कहती है इस बुक के अंदर काफ़ी सारी सीक्रेट स्किल्स है, वहाँ पहुँचने के बाद में एक बार इन्हें पढ़ लेना। शेन उस बुक को लेता है और वो सोचने लगता है ये बुक बहुत ज़्यादा कीमती है, इसके अंदर जो सीक्रेट टेक्निक है वो सारी की सारी जो मेरे पास में स्वॉर्ड टैक्टिक्स है उनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तरह से इस बुक के रूप में मेरे हाथ में इस सेक्ट का पूरा इतिहास है। तभी फ्लावर गॉडेस वापस से वो सारा सामान देखने लगती है और कहती है अभी भी सामान के अंदर कुछ कमियां लग रही है, मैं थोड़ा बहुत सामान और रखवा देती हूँ। तभी लाओ सिया से कहता है सिया बिल्कुल भी घबराना मत, तुम्हारे साथ में शेन भी है। अगर वहाँ पर कोई और डिसिपल या फिर कोई और कल्टीवेटर तुम्हें परेशान करने की या फिर तुम्हें डराने की कोशिश करे तो बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, तुम शेन को बताना, शेन तुम्हारी मदद करेगा। फिर फ्लावर गॉडेस उन दोनों से कहती है तुम दोनों सेफली जाओ और जल्दी से वापस आ जाओ, उस एग्जाम के अंदर अपना बेस्ट देना, बिल्कुल भी प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, पूरी तरह से अपने एग्जाम के बारे में सोचना, बाकी और कुछ भी नहीं। तभी लियो फ्लावर गॉडेस से कहता है मास्टर जब मैं पिछले साल इस एग्जाम के लिए गया था तब तो आपने मुझसे कहा था कि हारने के बाद भी ज़्यादा बुरा मानने की जरूरत नहीं है, बस मुझे एग्जाम के अंदर अपना बेस्ट देना है। अगर मैं अपना बेस्ट नहीं दे पाया तो आप मुझे तीन दिन और तीन रातों तक एक पॉन्ड में रहने की सज़ा देंगी। आप दोनों डिसिपल्स में इतना अंतर क्यों कर रही हैं? जो आपने मुझसे कहा था वही आपको शेन को भी कहना चाहिए। फ्लावर गॉडेस कहती है मैं तुम दोनों को एक जैसी बात नहीं कह सकती क्योंकि तुम दोनों एक जैसे नहीं हो, तुम आलसी हो, अपना cultivation ठीक तरह से नहीं करते, इसी वजह से मैंने तुम्हें वो धमकी दी थी। अगर मैं तुम्हें धमकी नहीं देती तो तुम वहाँ पे अपना बेस्ट नहीं करते।
और अपने आलस के चलते बस ऐसे ही हार के आ जाते। और मैंने तुमसे ये भी कहा था कि हारने पर ज़्यादा बुरा मत मानना। वो इसलिए कहा था क्योंकि मुझे पता था तुम हारोगे, तुम वहाँ पर ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक पाओगे। अगर तुम्हें लगता है मैं गलत हूँ तो एक बार शेन के साथ में फाइट करो और शेन को हरा के बताओ। लियू कहता है, मास्टर आप करने के चाहती हैं, वो मेरा जूनियर डिसिपल है, उसके और मेरे बीच में फाइट कराना चाहती हैं आप। तभी यंगटियन शेन से कहता है, शेन सिया का अच्छी तरह ध्यान रखना, वहाँ पे काफ़ी सारे कल्टीवेटर्स होंगे, कोई भी सिया कुछ भी ना कह पाए। शेन कहता है, इसमें ध्यान रखने का क्या है, सिया हमारे सेक्ट से बिलोंग करती है, किसी की भी हिम्मत नहीं होगी कि सिया कुछ भी कह दे। लियू कहता है, नहीं ऐसा नहीं है, वहाँ पर हमारे सेक्ट की रेपुटेशन इतनी भी ज़्यादा नहीं है। इस एग्ज़ाम के लिए बहुत सारे सेक्ट के बहुत सारे डिसिपल्स आएंगे, उन सब के बीच में हमारा सेक्ट थोड़ा कमज़ोर है क्योंकि हमारे सेक्ट के अंदर कम डिसिपल्स है। इसके बावजूद भी बाकी सेक्ट के डिसिपल्स हमसे बहुत जलते हैं क्योंकि हमारे सेक्ट के डिसिपल बहुत ज़्यादा ताकतवर है। इसी जलन में वो कुछ भी करने की कोशिश कर सकते हैं। बाकी के जो दोनों सेक्ट्स हैं उन्होंने अपने सेक्ट कई हजार साल पहले शुरू कर दिए थे, इसी वजह से उनके सेक्ट के अंदर बहुत सारे डिसिपल्स हैं। जिस उनको शेन कहता है, आप सब बिल्कुल चिंता मत कीजिए, सिया के साथ मैं पूरे समय रहूंगा, उसे मैं प्रोटेक्ट करूंगा। फ्लावर गॉडेस कहती है, ठीक है अब तुम्हारे जाने का टाइम हो गया है, मैं टेलीपोर्टरी एरिया बना देती हूँ। ये कहते हुए फ्लावर गॉडेस कोई स्किल यूज करती है। उनके ऐसा करने से शेन, सिया और सारे सामान के पीछे एक एरिया से बन जाता है। इसके बाद में इसी एरिया की मदद से शेन, सिया और सारा सामान वहां से गायब हो जाते हैं। उनके वहां से गायब हो जाने के बाद में लियो फ्लावर गॉडेस से पूछता है, मास्टर हमने सही तो किया है ना? इसके बाद में हम एक गांव का सीन देखते हैं जिसका नाम है vision town. Vision town world sea के किनारे बसा हुआ है और विजन माउंटेन के ऊपर है। इस टाउन के अंदर जितने भी लोग रहते हैं वो सब के सब कल्टीवेटर्स हैं और ये सब के सब ह्यूमन रेस से बिलोंग करते हैं। हर साल एनुअल टेस्ट इसी जगह पे होता है। इसी टाउन के लोग एनुअल टेस्ट के अंदर किस तरह से क्या किया जाना है वो सब कुछ संभालते हैं। इसके बाद हम इस टाउन की एक जगह से देखते हैं जहाँ पर लाइट चमकते हुए कुछ एरिया बनते हैं और उन एरिया की मदद से काफ़ी सारे कल्टीवेटर इस जगह पर आ रहे होते हैं। ऐसे ही एक एरिया के साथ में शेन और सिया भी यहाँ पे पहुंचते हैं। सिया वहाँ पहुंचते ही जरूर दिखती है, उसे यहाँ पर काफ़ी सारे कल्टीवेटर दिखाई देते हैं। सिया कहती है, यहाँ पर तो काफ़ी सारे कल्टीवेटर है। शेन कहता है, हाँ तुम सही कह रही हो, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर शेन और सिया आगे बढ़ने लगते हैं। वो दोनों चलते हुए एक बिल्डिंग के पास पहुंचते हैं जहाँ से सभी कल्टीवेटर्स को अंदर जाना है जो कि इस एग्जाम के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। अंदर जाने से पहले उन सभी की चेकिंग होती है कि वो कल्टीवेटर्स किस सेक्ट से बिलोंग करते हैं। इस गेट के सामने एक गार्ड खड़ा होता है, वो दो टोकन्स को देखता है।
जिन्हें देखकर ही पता पड़ता है कि डेसिपल किस सेक्ट से बिलोंग करते हैं। वो गार्ड उन टोकन्स देख कहता है, ये टोकन्स तो बिल्कुल नए हैं, इनको देख के बिल्कुल पता नहीं पड़ रहा ये किस सेक्ट के हैं। देखने से लग रहा है ये टोकन नकली है। इस गार्ड की बात सुनकर दूसरा वाला गार्ड बहुत ज़्यादा डर जाता है। वो उसे जल्दी से कहता है, बिल्कुल चुप रहो, तुम जानते नहीं हो तुम किन से बात कर रहे हो। फिर हम देखते हैं ये गार्ड इस टाइम पर शेन और सिया से बात कर रहा होता है। दूसरा वाला गार्ड उन दोनों से कहता है, प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, आपने जो ये टोकन्स दिखाए ये बिल्कुल असली है, आप दोनों अंदर जा सकते हैं। मेरे साथी गार्ड के मिसबिहेव के लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। ये सुनकर शेन उनसे thank you कहता है, उनसे टोकन लेता है और फिर शेन और सिया अंदर चले जाते हैं। सिया अंदर चलते वक्त कुछ खाने की बात करने लगती है। वो दोनों गार्ड उन दोनों को अंदर की तरफ जाते हुए देख रहे होते हैं। एक गार्ड जो शेन से गुस्से में बात कर रहा था वो दूसरे गार्ड से पूछता है, तुम इनसे इतने प्यार से बात क्यों कर रहे थे? इनको देखकर ही बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये किसी स्पेशल सेक्ट से बिलोंग करते हैं। दूसरा गार्ड कहता है, तुम्हें याद है पिछली बार किस सेक्ट ने इस एग्जाम को जीता था? उस डेसिपल ने यहाँ के काफ़ी सारे डेसिपल्स को हराकर इस एग्जाम के अंदर सबसे ऊपर के रैंक की पोस्ट हासिल की थी। गुस्सेल गार्ड कहता है, वो तो बिहुआ सेक्ट से था जिसे फ्लावर गॉडेस चलाती है। दूसरा गार्ड कहता है, ये दोनों भी उसी सेक्ट से है, उस सेक्ट के नए डिसिपल्स है ये। ये सुनकर वो गुस्सेल गार्ड अपना सर पकड़ लेता है और कहता है, ओह नो, मैंने कितना बड़ा मौका गंवा दिया। मैं इन डेसिपल से मिला था, मुझे इनसे थोड़े आराम से बात करनी चाहिए थी, किसी तरह से इनसे थोड़ी जान पहचान बढ़ानी चाहिए थी। इसके बाद में हम शेन और सिया को देखते हैं। हमें पता पड़ता है वो बिल्डिंग जिसे भी हमने देखा था वो एक केवल एक रास्ता थी जिससे इस टाउन के इस मार्केट के अंदर आया जाता है। इस मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, सब जगह पर काफ़ी सारा cultivation का सामान बिक रहा होता है। दुकान वाले लगातार अपने सामान का एडवर्टाइजमेंट कर रहे होते हैं। सारे कल्टीवेटर भी बहुत खुश होते हुए वो सारा सामान खरीद रहे होते हैं। सिया भी इस टाइम में बहुत ज़्यादा खुश होती है, वो कुछ खा रही होती है, उसे सामने की तरफ कुछ दिखाई देता है। वो शेन से कहती है, थर्ड ब्रदर जल्दी से वहाँ पर देखो, वहाँ पर कितने सारे क्रेन है। शेन कहता है, हाँ मुझे दिखाई दे रहा है, क्या तुम्हें इनमें से कोई खरीदना है? सिया कहती है, नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे को इस क्रेन को देखना ही काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वैसे कि आपको पता है अब हमें आगे क्या करना है? शेन एक दिशा में इशारा करता है और कहता है, हमें वहाँ जाना है, तुम्हें वहाँ पर वो स्क्वायर दिखाई दे रहा है, उसके ऊपर हमें चढ़ना है, वहीं पर है हेवनली पैलेस। और इसी के साथ इस सीरीज का ये एपिसोड खत्म होता है। Now thank you for.